हेलो नमस्ते, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त नेहा आनंद और आप देख रहे हैं जागरण.com। अगर आपने अभी तक Dainik Jagran के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि कहीं कोई मसाला मिस ना हो जाए। Amitabh Bachchan को जितना लोग एक एक्टर के तौर पर पसंद करते हैं, उतना ही एक इंसान के रूप में भी। बिग बी इन दिनों KBC 16 में होस्ट के तौर पर नजर आ रहे हैं। Amitabh Bachchan जिस तरह से ऑडियंस के साथ कनेक्ट करते हैं, लोगों को ये चीज़ बहुत पसंद आती है। इस वजह से ये शो सभी जनरेशन के लोगों के पसंदीदा शो में से एक है। बिग बी कई बार गेम के बीच में ऑडियंस के साथ अपनी आम जिंदगी से जुड़े कई किस्से शेयर करते हैं। इससे लोग उनसे काफ़ी ज़्यादा कनेक्ट कर पाते हैं। हाल ही में Kartik Aaryan और Vidya Balan शो का हिस्सा बने थे। दोनों अपनी अपकमिंग फिल्म Bhool Bhulaiyaa 3 को प्रमोट करने के लिए आए थे। ये एपिसोड आज शाम को टेलीकास्ट किया जाएगा। इस बातचीत के बीच में बिग बी ने मंजुलिका यानी Vidya Balan से जुड़ा एक अमेजिंग किस्सा शेयर किया। मेगास्टार बिग बी ने याद किया कि कैसे उन्होंने पहली बार विद्या की परफॉर्मेंस साल 2005 में उनकी पहली फिल्म परिणीता में देखी थी। विद्या की एक्टिंग से वो इतने इंप्रेस हुए कि उन्होंने Karan Johar के साथ इंडस्ट्री के कुछ टॉप डायरेक्टर्स से उनकी सिफारिश कर डाली। अमिताभ ने कहा, मैंने तुम्हें पहली बार परिणीता की स्क्रीनिंग के दौरान देखा था। मैं कुछ बड़े लोगों के साथ बैठा था और Karan Johar उनमें से एक थे। मैंने उनसे कहा, इस लड़की को जल्दी से साइन कर लो, ये बहुत बड़ी कलाकार बन गई है। विद्या ने इमोशनल होकर बिग बी को उनके इस सपोर्ट के लिए धन्यवाद दिया और कहा कि साल 2007 में एकलव्य में उनके साथ काम करने पर उन्हें कितना प्राउड फील हुआ था। एपिसोड के दौरान Kartik Aaryan ने भी कुछ मजेदार कहानियां शेयर करी, जिसमें से एक है, उन्होंने उस पल को याद किया जब प्यार का पंचनामा में उन्हें एक्टिंग करने का मौका मिला था। उसके बाद उन्होंने अपने पेरेंट्स को बताया था कि वो एक्टिंग में करियर बनाना चाहते हैं। उन्होंने मजाकिया अंदाज में कहा कि उनकी मां ने उनका जो पहला सीन देखा वो उनके ऑडिशन का एक रोमांटिक सीन था।